नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं अगर आपका बैंक ऑप बरोडा में अकाउंट है और आपको ATM कार्ड रिसीव हुआ है फिर जनरली हम क्या करते हैं वालेट सब लोग आज यूज़ करते हैं जैसे पेटियम है गूगल पे है फॉन पे है बैंक ऑप बरोडा का पीम बरोडा पे अप है उससे हम जनरली ओनलाइन पेमेट करते हैं रिल्वे टिकेट बूप करते हैं रिचाज वगेरा सब करते हैं लेकिन उसमें डेबिट काड हम एड करके ट्रांजेक्शन करने जाते हैं आज के इस वीडियो में हम देखने वाला है दोस्तों आप इस चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजेगा क्योंकि यहां पे ओनली फॉर बैंक बरोडा रिलेटेड यूसपूल वीडियो आपको मिलती रहे हैं दोस्तों जनरली एटियम का डेबिट का होता है तो उसमें क्या होता है अभी RBI की नई गाइडलेन के इसाब से सब्सक्राइब का डेबिट काड जो भी नए है उसमें एक कोमर्स मतलब ओनलाइन के लिए ऑप्सन स्वीच ओफ रहता है उसको हमें ओन करना रहता है अगर हम ओन नहीं करेंगे तो डेबिट काड ओनल सालने के काम करना होता है बागी और कुछ काम होता नहीं है तो इसलिए कि आप उन लोगों के साथ बहुत सारे फ्रॉड हो रहे थे वो टीप बैसे लिए ने गाइडलेन जारी कर दिया कि आपको डेबिट काड अगर जिसको ऑनलेन के लिए यूज करना है तो स्विच ओन कर कर रहे उसको एक मसीन में जाके करना पड़ेगा आज के इस वीडियो में हम देखने वाले आप एक मसीन में जाके कैसे कर सकते हो सबसे पहले तो आप नियरेस बैंक बरोडा के एक में चले जाएगा तो आपके सामने कुछ इस टैप का ओप्शन आ जाएगा लेंग्वेज स बिटार पे क्लिक करते हैं तो एक नया इंटरफेस ओपन हो जाएगा आप अपना एंटरफिन कर दीजिए फिर उसके बाद कुछ इस टैप का इंटरफेस आ जाएगा यहां पर आप देख सकते हो दो ऑप्शने मेनेज चैनल और दूसरा है सेट कार्ड लिमिट हमें मेनेज चैनल पे क्लिक करना है जैसे आप मेनेज चैनल पे क्लिक करते हो तो आपके समने फिर से एक नया इंटरफेस ओपन हो जाएगा है फिर चार ओप्शन आएगा आप देख सकते हैं यहां पे ATM, POS, e-commerce और contactless हमें e-commerce जनरली हम जो error आ रहा है इसका solution के लिए हमें e-commerce पे क्लिक कर रहा हूँ जैसे हमें e-commerce select करेंगे तो आपके समने कुछ इस टाइप का इंटरफेस आ जाएगा आपके समने चार ओप्शन पहला है domestic दूसरा है international तीसरा है बहुत मैं यहां पर बहुत पर सिलेक कर रहा हूँ मतलब international भी चलेगा और domestic मतलब इंडिया में भी चलेगा अग आपको सिंपल यहां पर कंफॉर्म है उसके उपर क्लिक कर देना है जैसे आप कंफॉर्म के क्लिक करोगे कुछ प्रॉसेस होगा उसके बादे सक्सेस्पूली ऑटोमेटिक हो जाएगा दूस्तो आज का यह वीडियो आपको यूस्पूल लगा तो वीडियो को लाइक और से जरूर कर दीजिएगा फिर से मिलते हैं एक नए वीडियो में तब तक के लिए खुश रहें मुस्कुराते रहें तन्यवाद